वाहे गुर्जी का खालसा वाहे गुर्जी की फते मैं डॉक्टर सारप्रीत को और प्रोफेसर जुगिंदर सिंग जीदी सपुत्री उनादा लेख तर्ती शिरी अनांदपूर सहब नू अगे वदान्दे हुए आज शिरी अनांदपूर सहब दे रुहानी पक्नल्टवानू जोडांगे आनन्दा साधारन जा व्यापक अर्थ पावे खुशी ले आ जान्दा है पर पार्ती शब्दावली विच आनन्द शबत सदा आत्मक प्रसंता वास्ते ही वर्त्या जान्दा है आनन्दा पाव है ओ मान से खुशी जड़ी निरंतर बनी रहे संकट जा सुलम कार ना मुके ना पज्ये शिरी अनन्दपुर साहथी सिरजना दा मुक उपदेश ही इए सी की गुर्चिक खानु निरंतर आत्मक प्रसंता ते आत्मक बल्दा वर्दान मिल्दा रहे। गुर्ज सिक संकट विच होवे या जुलम दा शिकार हो रहा होवे जे ओ शिरी अनानपुर सहीब ना जुड़िया होया है ता गुरु गोबिन सिंग जी सह जे ही ते लगातार उसनु आत्मक प्रसंता परदान कर दे हन ते बल सेती जियून दा वर्दान विदें दे हन आत्मक प्रसंता गुरु दा प्यारा बनन विची है ते बल सेती जीवन गुरु नू सिक अरपन करन विची है शिरी अनन्दपुर सैब नो अध्यात्मक दृष्टी तो देखो या सिरिजनात्मक दृष्टी तो देखो हार ते निराशा अनन्दपुर सैब दे जीवन आदर्श तक कदी भी अंग नहीं रहे गुरु गोबिन सिंग जी हाला नो साल दे सन हिंदू तरम दी सुरख्या नमित पिता गुरुतेग भाधर जी नू शहादत देन लई दिल्ली पेज दिता पेजन वेले अनंद बाहर प्रसंता अते जाहु जलाल ही है निराशा डर ते सहम दी पावना विलकुल नहीं शहीदी पिच्छों पिता गुरुतेग भाधर जी दा कट्या सीस चोली विच है पर हिर्दे विच जैजैकार दी पावना प्रचंड है औरंग जेबी हकूमत दा हाथ ठोका बनके आले द्वाले दे पहाडी राजे दुश्मनी कमाम वलवद रहे हैं पर गुरु गोबिन सेंग जी दी पार्ती आत्मानों जागरिती दे बल प्रदान करन लई पौंटा साव विखे कवीता पंडार दे कवी दरवार केंदरित कार रहे हैं जे पहाडी राजिया ने हमला कार देता ता पंगानी ते नदोन ते युद्धा विच पूरी निडर्ता नाल जूज भी रहे हैं गुरु गोबिन सेंग जी दी उमर पावे चड़दी जवानी वाली है पर उना दी मानसिक इकागरता स्रिज नात्मक सोचनी सूर वीर विहार चड़ती कला अते लई समर्पन बिर्ती मर्दानगी जजबा ते कौम नू संपूरं ते न्यारा रूप देंदा चा एनना अतिबर ते वदेरे है क्यों लगा तार अजित दी मूर्ती मान हुंदे हैं अनुभव ते अजित वाता वरण विच जियून वाला सदा प्रसंता ते स्वे मान विच जिन्दा है निराशा ते हार उस दे जीवन दा अंग नहीं बन सकदे गुरू गोबिन सिंग जी ने अपने अनुभव ते अजित जजबे नू साकार करनवास दे शिरी अनन्दपूर सहब दी किला इसारी विच इस टांग दी कीती कि वड़े तो वड़ा विरोती ते मारू हमला वी उनादू किसे तरह दा जानी नुकसान नहीं सी पोचा सकता सोला सो नरेडवे इस्वी देवी विसाखी दिवस उत्ते गुरू को बिन सिंग जी ने असी हजार सिखानू अम्रे चका के मौत दी मौताजी तो मुक्त ते अजित पावना प्रदान करके जिते खाल सा काल पुरक दी फोच सजाया ते खाल से दा नेरा रूप प्रक्टाया उस नाल शिरी अननपुर सहब दी तरती नू एक स्वतंतर ते खाल सा कौम सिर्जन दी जनम पुमी होंदा मान वी मिल गया ते इत्यासक नक्षे विच वी शिरी अनानपुर सहीब दी प्रसिद्धी दी मानता होर वद गई निश्चे ही शिरी अनानपुर सहीब खालसा कौम दी आत्मक प्रसंता अजित ते निडर पावना न्यारे सरूप ते जथे बंदक शक्ती दा प्रधीक भी है ते प्रेणना स्रोत भी है शिरी अनानपुर सहीब दी तर्ती तरम युद्धा लई 20 सरप प्रिये है तरम ते देश्ची अजादी लई खास करके दुष्टा ते दोखियानों पच्छाडन लई इत्थे पवित्तर तर्ती तो गुरु गोबिन सिंग जी ने पहाडी राजिया ते मुगल हकूमत नाल स्तारा युद लड़े सन गुरु गोबिन सिंग जी ने सारे युद्ध तरम ते देश्ची अजादी लई सन जिवें युद्धा विच तर्ती दे कबसे तो लुट खसुट दी पावना प्रदान हुन दी है गुरु गोबिन सिंग जी दे युद्धा विच एजही कोई वी पकड़ नहीं सी गुरु गोबिन सिंग जी दे सारे युद्ध हकूमत दे जुल्म विरुद्ध सन इसे कारंग गुरु सहीव दिया फोजां विच पीर पुद्धु शावर के इंसाफ पसंद योदे वी सन जे तरम युद्धा विच कोई राज जा तर्ती उते कबसे दी पावना हुन दी ता चाली हजार मुगला विरुद्ध चाली सिख कदी वी जान दी बाजी ना लाउं दे सारा सर्बन से अनेका सिक शहीता शहीत करवा के वी जो तो गुरु गोबिन सिंग जी ने औरंग जेब नू जफर नामा ते फते नामा लिख्या ता उस वेले वी उना दे बोल विच बाल वी है ते निडरता वी है जित दा आतम विश्वास ता उना दी समुच्ची उमर विच स्थिर रिया है हार ते निराशा गुरु गोबिन सिंग जी दे जीवन दा कदी भी आंग नहीं बान सके शिरी अनानपुर सहेब दा बोल सदा जेतू रिया है वाहिगुर्जी का खालसा वाहिगुर्जी की फते खालसा सर्जना दिवस से उपलाक्षिच साड़े तिन पॉड़कास्ट नो तुसी बहुत सराया है बहुत प्यार दिता है उस्वासे बहुत बहुत तनवाद ते नेक्स्ट एपिसोड असिस्ट रानुगुरु नानक देवची ते जोत ते जुगत ते नाल जोडांगे